Excelsior News देखने वाले सभी दर्शकों को मेरी ओर से यानी कि रितेश गुप्ता की ओर से प्यार भरा नमस्कार। दर्शकों, हर दिन की अपनी विशेषता है, अपना महत्व है। आज वर्ल्ड टूरिज्म डे है और हर कोई जो है टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए जो है पहल कर रहा है, चर्चा कर रहा है और आज हम भी इसी विषय पर चर्चा करेंगे। आपको बताएं कि हर साल जो है एक थीम लेकर जो है चलते हैं वर्ल्ड टूरिज्म डे पर और इस साल की थीम है टूरिज्म एंड ग्रीन इन्वेस्टमेंट। इस वक्त मेरे साथ डिप्टी डायरेक्टर सर हैं, आइए इन्हीं से विस्तार से जानने की कोशिश करते हैं कि Jammu Kashmir में क्या कदम उठाए जा रहे हैं और किन किन कदमों को उठाने की अति आवश्यकता। सर, बहुत बहुत स्वागत आपका Excelsior News में।
Thank you.
सर, आज वर्ल्ड टूरिज्म डे है और इस साल जो है थीम लेकर चल रहे हैं हम टूरिज्म एंड ग्रीन इन्वेस्टमेंट। सबसे पहले मैं इसके बारे में जानना चाहता हूँ।
सबसे पहले <clears throat> मेरी तरफ से आदाब, नमस्कार सब लोगों को। मैं आपको ये चीज़ बताऊं कि department of tourism, specially directorate of tourism, आज की डेट में मैं फुली सेटिस्फाइड और हम सब लोग बहुत खुश हैं कि हमारा डायरेक्टरेट ऑफ टूरिज़्म जो है वो टॉप लेवल पर चल रहा है। आपने देखा होगा कि पिछले एक साल से डायरेक्टरेट ऑफ टूरिज़्म Jammu जो है under the guidance of our secretary sir as well as our director sir, हम लोग जो है वो भरपूर कोशिश करते हैं कि टूरिज़्म डिपार्टमेंट जो है वो हाइट्स पर रहे। अगर वन वीक बिफोर की मैं बात करूं तो आपको पता होगा कि हमने 22 तारीख को ऑनरेबल एलजी साहब को बुलाया था। Directorate of tourism Jammu with the association of district administration as well as air forces से मिलकर हमने एक बहुत बढ़िया लेवल का एयर शो करवाया जो Jammu में फर्स्ट टाइम हुआ और वहाँ बहुत से लोगों ने आकर, जिसकी फ्री एंट्री थी, भरपूर जो है उस एयर शो का मज़ा लिया। उसी के साथ साथ मैं आपको ये भी एक्सप्लेन करूं कि ट्वेंटी थर्ड और ट्वेंटी फोर्थ को हमने जो Jammu का सबसे रिमोट एरिया है, सबसे दूर एरिया है, वो है किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में वाड़वान। हमने वहाँ वाड़वान फेस्टिवल ऑर्गेनाइज़ किया और वो वाड़वान फेस्टिवल में मैं खुद गया हुआ था, हमारे सेक्रेटरी साहब वहाँ आए। बहुत खूबसूरत जगह और हमने वहाँ बहुत बढ़िया लेवल का जो है एक वाड़वान फेस्टिवल ऑर्गेनाइज़ किया। उसी के साथ साथ आज ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ सितंबर 2023 जो है इसमें वर्ल्ड टूरिज्म डे है। इस वर्ल्ड टूरिज्म डे को not in Jammu but in Jammu division में हमारे जितने भी सब ऑफिस हैं उनमें जो है आज वर्ल्ड टूरिज्म, टूरिज्म डे मनाया जा रहा है। और हम लोग जो है डायरेक्टरेट ऑफ टूरिज्म Jammu आज शाम को 4 बजे से लेकर 6 बजे तक Jammu हेरिटेज कॉम्प्लेक्स जो है मुबारक मंडी में, वहाँ जो है आज हम वर्ल्ड टूरिज्म डे मना रहे हैं और उसके लिए हमेशा हर इवेंट में हमारा सिंगिंग रहता है, हमारी डांसिंग रहती है एंड ऑल अदर्स। इसकी बार हमने थोड़ा सा हट के जो है वो एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया है और वो है एक हमने टॉक शो रखा है। और इस टॉक शो में जो है हमने जो है Jammu यूनिवर्सिटी के जो एक्सपर्ट्स प्रोफेसर्स हैं उनको बुलाया गया है। और मैं आपको ये बताऊं कि हमारे जो आज के डिफरेंट पॉइंट्स हैं, किस किस पे हमारी जो है आज टॉक शो है। एक जो है eco tourism and sustainable tourism, second point जो वो है गो ग्रीन मिशन लाइफ है, थर्ड पॉइंट जो है Jammu as hub of adventure tourism है, और फोर्थ पॉइंट है new initiative by Jammu and Kashmir tourism. आज शाम को चार बजे से लेकर छः बजे के बीच में ये हमारे जो Jammu यूनिवर्सिटी से पैनलिस्ट आ रहे हैं, उसके साथ जो है मॉडरेटर्स जो है आ रहे हैं और वो एक्सपर्ट्स हैं, उनके साथ हमारी एक टॉक शो होगी, हमारे क्वेश्चंस होंगे, उनके क्वेश्चंस होंगे, हमारे आंसर्स होंगे। और हम ये हमारे जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं हमने उनको भी आज जो है बुलाया हुआ है। हमारी जितनी एन जी ओज़ हैं Jammu की, हमने उनको भी आज की डेट में अपने साथ जोड़कर डिफरेंट जो कैटेगरीज के लोग हैं उनको बुलाया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें मिला जुला कर हमारी यही कोशिश है कि हमारा जो डायरेक्टरेट ऑफ टूरिज्म Jammu है उसमें डे बाय डे जो है वो बढ़ोती रहे और, और हमारा जो Jammu का डिफरेंट लाइन के टूरिज़्म है, चाहे वो बॉर्डर टूरिज़्म है, चाहे वो rural टूरिज़्म है, चाहे वो religious टूरिज़्म है, चाहे वो leisure टूरिज़्म है, तो हम कोशिश ये करते हैं कि जो भी हमारा ये टूरिज़्म है इसको हम आगे से आगे बढ़ाएं। और जितनी भी Jammu डिवीज़न हमारी अनटैप्ड लोकेशंस हैं जहां टूरिज़्म का बहुत बढ़िया लेवल का पोटेंशियल है, हमारी यही कोशिश है कि उस चीज़ को हम सामने लाएं और हमारा जो टूरिस्ट है वहाँ भी जाए और वहाँ का जो है वो भरपूर जो Jammu में नेचुरल की तरफ से, एक नेचर की तरफ से ब्यूटी है, उसका भरपूर मज़ा ले। हमारी यही कोशिश है।
निसंदेह Jammu Kashmir की बात करें तो यहाँ पर पोटेंशियल काफ़ी है, लेकिन हम देखते हैं कि अभी भी कुछ ऐसे स्पॉट्स हैं जो टूरिज्म के रोड मैप पर नहीं आए। उसके लिए क्या कदम उठाए जा रहे हैं? और सबसे बड़ा प्रश्न ये आता है कि चाहे वो टूरिस्ट आता है या श्रद्धालु आता है, उनकी यही शिकायत रहती है कि कहीं ना कहीं ट्रांसपोर्टेशन की कमी है, कहीं पर रोड कनेक्टिविटी की समस्या आ रही है और कई समस्याओं से जो है कई बार उन्हें जूझना पड़ता है। इन सब का किस तरह से निपटारा किया जा रहा है, क्या कदम उठाए जा रहे हैं?
देखिए, मैं पहले ये ज़रूर एक्सप्लेन करूंगा कि हर चीज़ को टाइम लगता है। अगर हम कनेक्टिविटी की बात करें तो आज की डेट में अंडर पीएमजीएसवाई हर गांव में, हर एरिया में जो है वो कनेक्टिविटी है। नो डाउट कि थोड़ी पुअर कनेक्टिविटी होगी, लेकिन है।
इसके साथ साथ जितने भी हमारे टूरिस्ट आते हैं, उनको सबसे बड़ी दिक्कत आती थी कि उनका रहने की प्रॉब्लम आती थी। मैंने पहले भी कई बार ये चीज़ बताई है और आज भी बता रहा हूँ कि हमारा बनी बसोली एक ऐसा एरिया है जहाँ हमारा पुरथू बीच है और जिसको मिनी गोवा बोला जाता है। वहाँ तीन स्टेट्स के जो है टूरिस्ट आते हैं, तीन स्टेट्स वहाँ मिलती हैं, Jammu Kashmir, पंजाब एंड हिमाचल। लेकिन Jammu Kashmir सरकार ने जब से हमारी नई पॉलिसी लॉन्च की है, that is called home stay policy, उस पॉलिसी के अंडर मैक्सिमम हर एरिया में लोगों ने अपने अपने होम स्टे रजिस्टर कराए हैं और उस होम स्टे पॉलिसी के तहत एक रूम से लेकर चार रूम तक जो है वो अगर किसी के पास है, वो उसको अच्छा वॉशरूम, नीट क्लीन तरीके का वॉशरूम होना चाहिए, तो वहाँ जो टूरिस्ट जाएगा, जैसे हिमाचल में होम स्टे का बहुत बढ़िया लेवल का कल्चर है। अगर हम Kashmir की बात करें, आप Kashmir में पहलगाम चले जाइए, वहाँ जितने भी टूरिस्ट जाते हैं वो होम स्टे ही प्रेफर करते हैं, नॉट के इन होटल्स। तो हमारे यहाँ भी आज की डेट में अगर Jammu की हम बात करें, चाहे वो rural एरिया है, चाहे वो अर्बन एरिया है, यहाँ बहुत से हमारे पास होम स्टे जो हैं वो रजिस्टर हो चुके हैं और जितना भी टूरिस्ट जाता है वो उन होम स्टेज में रहता है और वहाँ का लोकल कंज्यूम्स जो है वो वहाँ के जिन्होंने होम स्टे की रजिस्ट्रेशन करी है वो लोकल कंज्यूम्स प्रोवाइड करते हैं और टूरिस्ट जो है वो लाइक करता है लोकल कंज्यूम्स को भी और होम स्टे में रहने के लिए भी। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जितने भी हमारे अनएम्प्लॉयड यूथ्स हैं उसके लिए सबसे बड़ा एंटरप्रेन्योरशिप है, उसके लिए एक सबसे बड़ा जो है रोज़गार है कि वो अपना जो है रोज़गार भी कमाए और जो हमारा टूरिस्ट आता है उसको भी जो है वो रहने का या खाने का अच्छा जो है वो साधन मिलता है। इसी के साथ साथ आपने मुझे ये भी कहा कि बहुत सी ऐसी लोकेशंस हैं जो स्टिल अनटैप्ड है। मैं वाज़ेह तौर से ये चीज़ बताऊंगा कि आज की डेट में 99% जो लोकेशंस हमारी हैं, 75 ऑफ बीट डेस्टिनेशन हमारे डिपार्टमेंट ने जो है वो आइडेंटिफाई की थी ऑफ बीट डेस्टिनेशन, उनमें से 37 जो थी वो Jammu की थी और हमारी 37 ऑफ बीट डेस्टिनेशन Jammu की ऐसी डेस्टिनेशन हैं कि जिनको हमने आज की डेट में अनअटेंडेड नहीं छोड़ा हुआ, हमने एवरी लोकेशंस को अटेंड किया। अगर हम डोडा की बात करें, आपको याद होगा कि पिछले महीने में हमने लाल द्रमन मेला किया, बहुत बढ़िया लेवल का किया। अगर हम थोड़ा उससे पीछे चले जाए, अगर हम जय वैली में हमारा इवेंट हुआ जिसको अस, अस्कनी बदर काशी उत्सव का नाम दिया गया, आपने वो भी देखा होगा। अगर हम उससे पीछे किश्तवाड़ में चले जाएं, आपने देखा होगा हमने सिंथन फेस्टिवल किया, बहुत बढ़िया लेवल का किया। और रिसेंट जो आपको मैंने बताया वाड़वन कितना दूर दराज रिमोट एरिया है, हमने उसको भी टच किया। अगर हम दूसरे एरिया, अगर हम रजौरी पुंछ की तरफ नज़र डालें तो वहाँ भी हमने कोई एरिया जो है वो उसको अनअटेंडेड नहीं छोड़ा हुआ है। हम ये देखते हैं कि हमारा किस एरिया में किस चीज़ का पोटेंशियल। कुछ एरिया ऐसे हैं जहां हमारी एडवेंचर्स एक्टिविटीज़ का बहुत बड़ा पोटेंशियल है, हम उसको पूरी कोशिश ये कर रहे हैं कि उस एरिया, उस उस एडवेंचर्स एक्टिविटीज़ को जो है वो सामने लाया जाए। जैसे मैं आपको वार्ड वन बताऊं, वार्ड वन में मैक्सिमम जो है इंटरनेशनल लेवल के ट्रैकर्स आते हैं।
और वहाँ ट्रैकिंग का बहुत बड़ा पोटेंशियल है और हम लोगों ने उस एरिया को भी जो है वो सामने लाया। ऐसे ही अगर हम Jammu के अदर डिस्ट्रिक्ट्स की बात करें या Jammu की बात करें तो ज- कोई भी ऐसा एरिया नहीं है कि जिसको हमने अनअटेंडेड छोड़ा हो, और हम कोशिश यही कर रहे हैं कि हर एरिया को जो है कवर किया।
Jammu Kashmir की बात करें या फिर देश के किसी भी प्रदेश या राज्य की बात करें तो इकॉनमी जो है कहीं ना कहीं टूरिस्ट पर जो है निर्भर करती है और Jammu Kashmir की भी संभवता टूरिस्ट पर ही निर्भर करती है। जो यहाँ के लोकल बिजनेस क्लास है उनका ये मानना है कि यहाँ पर जो है फुटफॉल बढ़ाने के लिए जो है टूरिज्म विभाग को कुछ और कदम भी उठाने चाहिए। उसकी दिशा में क्या कुछ किया जा रहा है?
देखिए, Jammu Kashmir सरकार इस विषय पे बहुत अच्छे कदम उठा रही है। मैं आपको ये ज़रूर बताऊं कि हमारा यहाँ religious टूरिज़्म जो है वो सदियों पुराना चला आ रहा है, क्योंकि Jammu जो है वो सिटी ऑफ टेम्पल्स है। यहाँ माँ वैतो- माता वैष्णो देवी की वजह से every nook and corner of the country से जो है वो लोग आते हैं। अभी जो हमारा नया म, यहाँ मंदिर बना है, जो हमारे ट्रस्ट की सोसाइटी के अ, मैंने बनाया है, वहाँ लोग बहुत से आते हैं। तो जो पहले हमारे कटरा में ट्रेन नहीं होती थी, मैक्सिमम जो हमारा टूरिस्ट आता था वो Jammu में स्टे करता था, और अब ट्रेन जो है वो डायरेक्ट कटरा चली गई है और मैक्सिमम टूरिस्ट जो होता है वो सीधा बाहर चला जाता है। इसको मद्देनज़र रखते हुए नो डाउट कि हमारा बिजनेस क्लास Jammu का, चाहे वो होटलियर्स हो चाहे वो बिजनेसमैन हो, उनको थोड़ा सा शॉर्टफॉल आया है। लेकिन इसके साथ साथ जो Jammu Kashmir सरकार ने Jammu स्मार्ट सिटी की बात आपने सुनी होगी, आपने देखा होगा, तो डिफरेंट डिफरेंट जो है हमारे यहाँ बन रही हैं, जो बन चुकी हैं और कुछ बन रही हैं, उसकी वजह से टाइम ज़रूर लगेगा। आने वाले वक्त में जितना भी टूरिस्ट है वो ज़रूर Jammu शहर में होता ही जाएगा। मैं आपको ये बताऊं, आप गूगल पे सर्च करिए, इंडिया में कोई भी ऐसा सिटी नहीं होगा जिसके सिटी के अंदर गंडोला राइड होगी, लेकिन Jammu एक ऐसा शहर है कि जिसके इंटीरियर्स में जो है गंडोला राइड है। जो आपने देखा होगा कि महामाया मंदिर से होते हुए पूरी गंडोला जो है वो ट्रैवल करती है, और मैक्सिमम जो टूरिस्ट है वो गंडोला राइड के लिए भी आता है, एंड Jammu के जितने अदर मंदिर हैं उनके दर्शन करने भी आता है। लेकिन जो Jammu स्मार्ट सिटी हमारा बन रहा है, आने वाले वक्त में मैं श्योरिटी से बोलूँगा, हंड्रेड परसेंट एश्योरेंस से बोलूँगा कि हमारा जो टूरिस्ट, religious टूरिस्ट आता है वो Jammu के हर नूक एंड कॉर्नर से होता हुआ ही जाए।
आखिर में Jammu की जनता से कुछ अपील करना चाहते हैं, हमारे प्रशासन से कुछ अपील करना चाहते हैं?
देखो, मैं अगर आम जनता से अपील करूंगा वो यही करूंगा कि जितने भी हमारा टूरिस्ट आता है बाहर से, उसको बेस्ट प्रोटोकॉल दिया जाए। यही मैसेज हमारा जो है ये हर जगह जाता है। मैं आपको ये बताऊं, पहले भी मैंने बताया है कि Jammu के लोग जो हैं वो मिठास वाले हैं, हम मीठे लोग हैं। हमारी लैंग्वेज डोगरी लैंग्वेज मीठी लैंग्वेज है। हमारा क्यूजीन्स जो है वो हर जगह जो है वो लोग लाइक करते हैं। मेरा यही मैसेज रहेगा कि हमारा जो एक ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब का नारा है कि हमारा जितने भी नेचुरल ब्यूटी है उसको साफ़ सुथरा रखा जाए। और टूरिज़्म डिपार्टमेंट की तरफ से, मेरी तरफ से जो आम जनता को ये मैसेज रहेगा कि हमारा जितना भी Jammu डिवीज़न के एरियाज़ हैं उनको साफ़ सुथरा रखा जाए, गंदगी से दूर रखा जाए, कूड़ा करकट ना फेंका जाए। ये तभी पॉसिबल है कि जब एवरी सिटीज़न जो है वो इसमें जानबूझ के अपना तन मन लगा के सामने आएगा, तभी ये चीज़ें पॉसिबल हो सकती हैं। अगर मैक्सिमम लोग जो हैं वो सरकार पर ही निर्भर रहें तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। आम आदमी जो है ये रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर लेकर चले तो ये बहुत बढ़िया रहेगा। हमारी तरफ से ये मैसेज रहेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें समय दिया। जी हाँ, साफ तौर पर यही कहना है कि जो जिम्मेदारी है केवल प्रशासन की या डिपार्टमेंट की नहीं है, आम नागरिक की भी जिम्मेदारी बनती है। जब भी कोई टूरिस्ट हमारी जगह पर आता है, हमारे प्रदेश में आता है, तो वो एक पॉजिटिव मैसेज लेकर जो है अपने घर को जाए। और डिपार्टमेंट की बात करें तो डिपार्टमेंट जो है प्रयासरत है, प्रयास किए जा रहे हैं और आने वाले दिनों में जिस तरह से यहाँ पर स्मार्ट सिटी के तहत भी कई प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं और टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए भी जो है यहाँ पर कई प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, जिनमें आर्टिफिशियल लेक है, वर्टिकल लिफ्ट है और मुबारक मंडी हेरिटेज जो कॉम्प्लेक्स है उसको भी डेवलप किया जा रहा है। तो इन सभी प्रोजेक्ट से जो है इकॉनमी को बूस्ट मिलेगा और इकॉनमी को तभी बूस्ट मिलेगा जब टूरिस्ट जो है यहाँ पर आएगा, और टूरिस्ट तभी यहाँ पर आएगा जब ये प्रोजेक्ट्स जो हैं कंप्लीट होंगे। इसलिए हम प्रशासन से, गवर्नमेंट से यही अपील करना चाहते हैं कि जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उनको समय रहते जो है समाप्त किया जाए, ताकि टूरिस्ट का फुटफॉल जो है Jammu Kashmir में और अधिक हो और यहाँ की इकॉनमी को जो है बूस्ट मिले। फिलहाल नितिन कनोत्रा और मुझे यानी कि रितेश गुप्ता को दीजिए इजाजत और आप देखते रहें Excelsior News.